हेगाई वेलकुम बैक टू मैं चैनल कैसे हो आप सब और मैं हूं केरान और आप सब का सवागत है मेरे चैनल से इंपर्पिमें ब्लॉक्स में तो आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा प्रोड़क्ट का रिव्यू जो कि मुझे कंपनी से मिल था और मुझे बोला गया था कि आप पहले से यूज करो अगर आपको इससे कुछ फायदे मिलते हैं तो आप इस पर वीडियो बनाना और अपने वीवर अपने सब्सक्राइबर को आप बताना कि यह प्रोड़क्ट कितना अच्छा है या फिर जो भी है जैसा भी है कि हमारे दस मिनट में मतलब कि आप देख सकते हो और यह जो है यह प्योर नेचुरल है इसमें कोई केमिकल नहीं है और आज मैं जो बताने चारह हूँ यह फेस के लिए है इसकीन के लिए है आप सब को पता है कि मुलतानी मिट्टी जो है हमारे फेस के लिए इसकीन के लिए कितना इ भीगोते थे फिर सुबह में मॉर्णिंग में लगाते थे या फिर एक दो घंटे के लिए भीगो और इतना आज के डेट में टाइम नहीं है हम लोगों के पास इतना सारा चीजे हम एकठा करें उसको भीगो फिर उतना अच्छा से वह पेस्ट भी नहीं बन पाता था थोरा सा अगर टाइम से ज्यादा हो गया तो वह ज्यादा पानी जो है अब्जर्ब कर लेता था फिर से वह सूफ जाना है तो आज का जो यह प्रोड़क्ट है यह है यह मुलतानी मिट्टी ही है और यह और गैनिज का है और प्योर नेचुरल है यह आप देख सकते हो और इसका जो जाओ अपला कि महीं नहीं बता सकती बहीन जादा और बहीन आसानी से उफ्य जूआता है अप देहो जैसे कि चेख सब्सान होता है सेम उत्सी लाइक और यह महीं यह है उत्यूदू कम चीज में इसका पेस्ट बना सकती हैं जैसे टोमैटो जूस हो गया या फिर गुलाब जल हो गया और मिल्क हो गया नीम्बू हो गया सहद हो गया या फिर कुछ भी नहीं लगाना है तो आप इसे नॉर्मल पानी से इसका गोल बनाईए और आप अपने फेस पर लगाएए और रिजल्ट देखिए आपको मतलब मैं जितना बता रही हूं उससे कहीं जादा आपको फायदे मिलेगा आप लगाने के बाद और अभी जस्ट मैंने वही लगाया हुआ है तो मुझे फायदा मिला है और इसका जो है और इसका लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक में लिख रखा है और यह प्रोड़क्ट आप जब भी मतलब इसका जो आईडी है आप उसको खोलोगे तो आपको वहां पर भी इसकी सारी पूरी डिटेल मिल जाएगी कि इसको कैसे यूज करना है इसमें क्या-क्या है कितने सारे केमिकल है नहीं है तो आपको लगेगा उस है बट आप जब इसे लेने जाओगे तो आपको बहुत जादा डिस्काउंट मिल जाएगा इस पर तो आप इसे असानी से खरीज सकते हो और आप इसको लगा के कितने देर तक रहना है क्या-क्या करना है वह नीचे यहां पर आप देख सकते हैं आप बॉक्स पर ही सारी ची जो है वो नेच्रल के नाम पर फेख मिलती हैं और हम समझ नहीं पाते हैं और हम उसके चकर में फज जाते हैं और उसके बाद हमारे फेस और स्कीन को बहुत सारी चीजिये जो है वह छीलनी परती है तो इसे मैंने अभी उच किया है तो चलिए देखिए और रिजल्ट आप के सामने दीखेगा तो चले वीडियो सुरू करते हैं कैसे मैंने यूज किया है तो यह है मुलतानी मिट्टी पाउडर जो कि आप देख रहा है नो एड केमिकल इंप्योर नेचरल स्किन केर तो यह सारी चीज़ बिलकुल सही है और फुली अर्थ जो है मेनो ट्रनी के जो है व क्या करना है यह कितना इसका रेट है वह सारी चीज़ें यहां पर लिखी हुई है बट आप जब लेने जाओगे और करोगे तो आपको इससे कहीं ज्यादा डिसकाउंट आपको मिलेगा 40-50% डिसकाउंट मिल जाएगा एक बटल पे और यहां पे डिसक्रिप्शन में आपक वाटर में यूज कर रही हूं तो यह मैंने हाफ चमज मलताने मिट्टी लिया हुआ है और मुस्मिल से एक चमज जो है मैं वाटर लोंगी यह प्योर जो है वो पानी है कोई केमिकल कोई गुलाब जल नहीं है तो इसका पेस्ट जो है हम अपने पेस्ट के कोडिंग लगा सक हेखते और मैं यहां पर थोरे से अपने हैंड पर यूज करूंगी क्योंकि आशे तो आख मेरा प्रक हिस्ट देख सकते हो twor blender Tyler ह्यां और जुजन्स यह अभी आप लोगों के सामने ही दिख चाहेगा और इसको लगाने के बाद में इसे 10 मिनट तब 10 से 15 मिट इसे हम सूखने के लिए छोड़ देंगे और अगर आप इसमें टॉमेटर जूस वगरा यूज करना चाहते हो अगर आपके फिस ज्यादा डल है तो आप कर सकते हो कुछ भी नेचुरल चीजे क्योंकि ये प्योर नेचुरलाइज में कोई कैमिकल नहीं है तो मुझे ये प्रोड़क्ट बहुत अच्छा लगा और आप देख सकते हो अभी मैंने पूरे फेस पर अपलाई कर लिया है अच्छे से और आप चाहे तो अलका सा मसाच भी कर सकते हैं और मसाच करके छोड़ दीजिए जब ये पूर्ट ड्राय हो जाए दस मिनट के बाद तो यहां देखिए मैंने अपने हैंड पर भी लगा रखा है और फेस भी जो है वो ड्राय हो गया और आप सिंपल पानी से जो है वो धो स रही हूं अब कोई मैंने फेस वास नहीं किया है कुछ भी क्रीम चैंपू कुछ नहीं यूज कि अभी मैं जस्ट पानी से वाश करके आ रही हूं और आप जल्ट देख सकते हो यह प्रोड़क्ट जो है मुझे काफी अच्छा लगा और काफी इंस्टेंट ग्लोइंग जो ह कोई जरूरत नहीं है और आप इसे यूज करके आप देखिया हाथ आगे मैंने यूज किया तो पीछे कितना का डिफरेंस है दोनों में तो रिजल्ट बस आप लोगों को मैंने दिखा दिया यूज करके मुझे बहुत अच्छा लगा और आप लोग भी से जरूर यूज कि को इसे तो आप लोगों को यह अच्छा लगा होगा और रिजल्ट जो आप लोगों ने देखा वह भी सही लगा होगा तो वीडियो को लाइक सेयर कॉमेंट करने बीगूर मत बूलिए और जितने भी जिस भी टाइप के आपकी स्कीन है वो सारे टाइपके स्कीन के लिए करो और लिंक मैंने दे रखा है आप वहां से जाके और करो और खड़ी दो और यूज करके फिर मुझे बताओ कैसा लगा आप लोगों को ताकि मैं इसका रीदू जो है वच्छे से दे सकों और आप लोग भी दे सको तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में गाइस तब तक के लिए झायऑट और याजब करेंड़ सेंगे वायख तो और यंक ये राम